हेलो दोस्तों, Dekho Sikho Study में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों UP Police Constable भर्ती 2013 का क्या हुआ, बार बार ये कमेंट आ रहा है। तो देखिए दोस्तों, 13 के बारे में आज के पेपर में आप देखेंगे तो पेज नंबर फोर पे आपको ये मिल जाएगा। इसको आपको जूम करना पड़ेगा। तो यहाँ पर ये जो निरस्त परीक्षा हुआ है उसके बारे में डिटेल दिया हुआ है, यहाँ पर आपको ये मिलेगा, ठीक है। तो इसको आप जूम करके पढ़ लेते हैं दोस्तों कि 2013 के बारे में क्या कहा गया है। जो नई वैकेंसी आने वाली है उसमें उसके बारे में जब बोला गया है तो 2013 के बारे में भी कुछ वक्तव्य आए हैं और इसका कब तक रिजल्ट आएगा इसके बारे में बताया गया है। तो यहां से अगर आप पढ़ेंगे दोस्तों, वर्ष 2013 सिपाही भर्ती का परिणाम एक महीने में जो है आ सकता है दोस्तों, इसका रिजल्ट, ठीक है, परिणाम इसका आ सकता है। क्या क्या इंपॉर्टेंट चीजें हैं यहां से यहां तक अगर आप पढ़ेंगे तो आपको मिल जाएगा। उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं पदोन्नति बोर्ड के अध्यक्ष जीपी शर्मा ने बताया कि वर्ष 2013 की सिपाही भर्ती से संबंधित अंतिम परिणाम एक महीने में घोषित कर दिया जाएगा। एक महीने में जो है इसका परिणाम घोषित कर दिया जाएगा। एक सवाल पर श्रीमान शर्मा ने बताया कि 2013 भर्ती का परिणाम वर्ष 2015 में घोषित किया गया था। इसमें लागू किए गए क्षैतिज आरक्षण के नियम को कोर्ट में चुनौती दी गई थी। बाद में सुप्रीम कोर्ट ने इस नियम में संशोधन करने का निर्देश दिया। इस आधार पर 8000 अभ्यर्थियों को बुलाया गया था। चूंकि मेडिकल 6 महीने तक ही वैध रहता है, इस कारण अभ्यर्थियों का फिर से मेडिकल कराया जा रहा है। एक महीने में अंतिम परिणाम जारी कर दिया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, मेडिकल कराया जा रहा है। मेडिकल के बाद एक महीने में अंतिम परिणाम जो है 2013 वाले वैकेंसी का आपको मिल जाएगा। दोस्तों बार बार जो आपका सवाल आ रहा था उसका जवाब आपको मिल चुका होगा दोस्तों। तो आशा करते हैं दोस्तों कि हमारा प्रयास, हमारे वीडियो आपको पसंद आएगा। तो प्लीज हमारे मोटिवेशन के लिए वीडियो को अधिक से अधिक लाइक किया कीजिए। साथ ही साथ अगर आपने Dekho Sikho Study इस यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड का बटन है सब्सक्राइब, बगल में एक बेल आइकन है दोस्तों, Dekho Sikho Study को जो है सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे आने वाले सभी वीडियोस के अपडेट आपको मिलते रहें। जाते जाते इस वीडियो लाइक शेयर कर दीजिएगा। देखते रहिए Dekho Sikho Study. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।